दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी को भारतीय टीम का कोच बनाने को लेकर भारतीय खिलाड़ियों ने कर डाली बीसीसीआई से मांग। जी हां दोस्तों, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के हार के बाद भारतीय खिलाड़ियों ने टीम मैनेजमेंट पर सवाल उठा दिए हैं। इस दौरान भारतीय खिलाड़ियों ने महेंद्र सिंह धोनी को भारतीय टीम का कोच बनाने को लेकर बीसीसीआई से अनुरोध करते हुए एक ऐसा बयान जारी किया जिसको सुनकर आप भी हैरान हो जाएँगे। तो आखिरकार भारतीय खिलाड़ियों ने महेंद्र सिंह धोनी को भारतीय टीम का कोच बनाने को लेकर क्या बयान दिया, ये तो हम आपको बताएँगे ही, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, महेंद्र सिंह धोनी और सचिन तेंदुलकर में कौन भारत का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर है? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, भारतीय क्रिकेट टीम को आईसीसी टूर्नामेंट में खिताब जीते हुए एक दशक बीत चुका है। टीम इंडिया आखिरी बार साल 2013 में एमएस धोनी की कप्तानी में चैंपियंस ट्रॉफी में जीत हासिल की थी। इसके बाद से भारतीय टीम कई बार आईसीसी ट्रॉफी के फाइनल में पहुँची है, लेकिन एक बार भी चैंपियन नहीं बन सकी। बता दें, धोनी की कप्तानी में ही टीम इंडिया ने टी विश्व कप, वनडे विश्व कप और चैंपियंस ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया। इसके अलावा धोनी की कप्तानी में ही टेस्ट रैंकिंग में भी नंबर एक हुई थी और ऐसे में हम एमएस धोनी को भारतीय टीम का कोच बनाने के लिए एक बार फिर से अटकलें तेज हो गई हैं। इस बार भारतीय खिलाड़ियों का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें विराट कोहली ने बयान देते हुए कहा कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में हमें बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा है, जिससे हम अभी भी नहीं उभरे हैं। हालाँकि हमारी टीम ने काफ़ी ज़्यादा खराब प्रदर्शन किया था, लेकिन लगातार एक ही तरीके से भारतीय टीम का हारना सिर्फ़ भारतीय टीम के खिलाड़ियों पर ही नहीं, बल्कि टीम मैनेजमेंट पर भी सवाल खड़े करता है। हालाँकि इस मुकाबले में मुझसे काफ़ी ज़्यादा उम्मीद थी, लेकिन मैं बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाया। लेकिन अब मैं बेहतर प्रदर्शन करने के लिए अगली बार तैयार रहूँगा, लेकिन उससे पहले टीम में कुछ बड़े बदलाव होने चाहिए। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम में एमएस धोनी की अगर एंट्री कोच के रूप में होती है तो भारतीय टीम ज़रूर जीतेगी। तो वहीं रोहित शर्मा ने बयान देते हुए कहा कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में हार के बाद मेरी कप्तानी पर सवाल उठाए गए हैं और कहा गया कि रविचंद्रन अश्विन को टीम में ना खिलाना मेरी सबसे बड़ी गलती थी, लेकिन इस फैसले के लिए सिर्फ़ मेरा ही हाथ नहीं था, बल्कि पूरी टीम मैनेजमेंट का ये फैसला था। इसके अलावा उन्होंने आगे कहा कि भारतीय टीम के कोच राहुल द्रविड़ का मानना था कि अश्विन को बाहर किया जाए और शायद यही फैसला हमारा गलत साबित हुआ। ऐसे में मैं चाहता हूँ कि कोच राहुल द्रविड़ की जगह पर धोनी को भारतीय टीम का कोच बना दिया जाए, जिससे टीम चयन में आसानी होगी। तो वहीं रविंद्र जडेजा ने कहा कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम की हार के कई कारण हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हर बार भारतीय खिलाड़ियों के साथ साथ भारतीय टीम मैनेजमेंट को छोड़ दिया जाता है।
लेकिन अब की बार भारतीय खिलाड़ियों के साथ भी भारतीय टीम मैनेजमेंट को भी कटघरे में लाया जाए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूं कि भारतीय टीम के कोच राहुल द्रविड़ को बाहर कर एम एस धोनी की एंट्री हो, जिससे खिलाड़ी और टीम मैनेजमेंट के बीच बेहतर बॉन्डिंग हो और आसानी से फैसले लिए जा सकें। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, महेंद्र सिंह धोनी को भारतीय टीम का हेड कोच बना देना चाहिए या नहीं? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।